आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि रिजिड नॉन लिविंग कंपोनेंट जो होता है सेल का, उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं वॉल या फिर हम कह सकते हैं सेल वॉल। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वॉल। अब जो दोस्तों सेल होता है उसके अंदर नॉन लिविंग कंपोनेंट भी होता है as well as living components भी होते हैं। तो नॉन लिविंग कंपोनेंट का तो हमें पता चल गया कि क्या होता है, वो वॉल होती है। वेयर एज मैं आपको बता देती हूँ कि लिविंग कंपोनेंट के अंदर सेल का क्या क्या चीज़ आती है। तो जो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल न्यूक्लियस हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया जिसे हम power house of the cell बोलते हैं, देन हम बात करें इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन रोल करता है, प्ले करता है इन द सेल हम कह सकते हैं। उसके अलावा बात करें हम गोल्गी बॉडीज, ये भी क्या होते हैं, लिविंग सब्सटेंस होती है, लिविंग कंपोनेंट होती है सेल की। राइबोसोम्स जो होते हैं वो भी क्या होंगे, लिविंग लिविंग सब्सटेंस होंगे। लाइजोसोम्स जिसे हम सुसाइडल बैग्स भी कह सकते हैं वो भी लिविंग सब्सटेंस है। साथ में अगर हम बात करें सेंट्रियोल्स एंड प्लास्टिड्स, ये भी क्या होंगे, लिविंग सब्सटेंसेस होंगे। और अगर हम बात करें कि नॉन लिविंग में कौन से आएंगे, तो नॉन लिविंग में कौन कौन से आएंगे, जैसे कि अभी हमने बात करी सेल सैप जो होता है वो नॉन लिविंग होता है, क्रोमोप्लास्ट भी एक नॉन लिविंग सब्सटेंस है सेल का, वैक्यूल भी क्या है, नॉन लिविंग सब्सटेंस है, और साथ में जो सेल वॉल होती है वो भी क्या होती है, नॉन लिविंग होती है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।